Hello students, welcome you all at Nimbus Learning powered by Engineers Academy. आप सभी को इंजीनियर्स एकेडमी में स्वागत है और <clears throat> जल्दी से अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। और हमारी जो क्लास चल रही है उसमें हम RRB -JE और SSC-JE के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं प्रीवियस ईयर्स के अंदर measurement subject के क्वेश्चंस को डील कर रहे हैं। जी पटना से चंदन कुमार, अच्छी बात है। मेरी वॉइस आपको आ रही है क्या परफेक्ट? बताओ, मेरी वॉइस आप सभी को आ रही है क्या परफेक्ट? बताओ बच्चों, मेरी वॉइस क्या आप सभी को आ रही है? जल्दी बताओ, वॉइस इज क्लियर और नॉट? जल्दी बताओ। यस, परफेक्ट आ रही है, ठीक है, परफेक्ट आ रही है जी, बहुत बढ़िया। जल्दी से फ्रेंड के साथ शेयर करिए, फिर measurement की आज क्लास को फिर से शुरू करते हैं और जबरदस्त तरीके से चलने देते हैं, ठीक है, नॉन स्टॉप। अब अब जो है थोड़ी सी स्पीड बढ़ाएंगे हम लोग। जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हम डेली कर रहे थे 10-12 10-12, अब उसको 20 तक पहुंचाना है हमें, ठीक है, फास्ट फॉरवर्ड में करना है। साउंड क्लियर आ रही है sir? Bittu Ansari, okay Bittu, okay, ठीक है। चलो भुवेश, राम राम भुवेश। चलो बड़े आगे बच्चों, फ्रेंड्स के साथ एक बार शेयर कर दीजिए, सभी के बच्चे, सभी बच्चे एक बार सभी के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलो फिर मैं स्टार्ट करता हूं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। और क्वेश्चन नंबर 20 तक मैं कल करवा चुका था आपको। कहां तक बच्चों? 20 तक आपको करवा चुका था। ये क्वेश्चन आपका हो चुका था। 21 से आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से हम स्टार्ट करने वाले हैं। गुड इवनिंग सभी को, सभी को गुड इवनिंग, राइट। चलो अब बढ़ते हैं आगे और एक एक क्वेश्चन को डील करते हैं, ठीक है बच्चों। ये क्वेश्चन है which of the following essential feature. अब देखो आपको आगे के क्वेश्चन में मैंने बोला था आपको ईयर भी मिलता रहेगा कि कब वो आया है। Which of the following essential feature is possessed by an indicating instrument. निम्नलिखित में से कौन सी आवश्यक विशेषता एक संकेतक उपकरण रखता है? अब ये क्वेश्चन बच्चों RRB -JE 26/8/2015 में आया था, जब आप बहुत छोटे थे, 7 साल पहले। लेकिन ये अभी 3 दिन पहले फिर आया है, अगर आपको याद हो तो RSSB -JE में, RSSB -JE diploma में आया है शायद, यही क्वेश्चन है इट इज डिप्लोमा में, डिग्री या डिप्लोमा दो पेपर हुए थे, तो मुझे जहां तक याद है डिप्लोमा वाले पेपर में आया था अभी 3 दिन पहले, यानी 7 साल बाद ये फिर रिपीट हुआ। समझ रहे हो मेरी बात को? तो अभी ये क्वेश्चन प्रैक्टिस इसीलिए करवाए जा रहे हैं ताकि आप इन क्वेश्चनों को करें और एग्जाम में आ जाए तो आप इनको आंसर्स सही टिक करें, ठीक है।
Deflecting device, controlling device, damping device, deflecting, controlling and damping device. तो क्या रखता है बच्चों? तीनों तरह के टॉर्क वो रखता है बच्चों। बताओ, तीनों तरह के टॉर्क वो रखता है, deflecting, controlling and damping torque. बाकी तीनों ऑप्शन यानी all of the above are correct, ठीक है बच्चों, राइट। चलो, तो इसमें तो मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत आनी ही नहीं चाहिए। डिफ्लेक्टिंग टॉर्क डिफ्लेक्ट करने का काम करता है, always act towards full scale value. Controlling torque क्या करता है? दो काम करता है, आउटपुट को इनपुट के प्रोपोर्शनल बनाता है। दूसरा, जब इनपुट जीरो होता है तो पॉइंटर को वापस बैक लेकर के आता है टू इट्स इनिशियल पोजीशन। और डैम्पिंग टॉर्क क्या करता है बच्चों? नंबर ऑफ ऑस्किलेशंस को जल्दी से डैम्प आउट करने का काम करता है। और अगर मैं आपको एक बात और बताऊं, फॉर इफेक्टिव डैम्पिंग, तो इफेक्टिव डैम्पिंग के लिए एक बात ध्यान रखना आप, इफेक्टिव डैम्पिंग के लिए क्या होना चाहिए? जो डैम्पिंग टॉर्क है वो स्पीड के प्रोपोर्शनल होना चाहिए, पहला पॉइंट तो ये है। और दूसरा ये है कि must be independent to meter current, must be independent to meter current. Meter की जो करंट से करंट होती है उससे क्या रहना चाहिए बच्चों? इंडिपेंडेंट रहना चाहिए। ये चीजें आप लोग पढ़ते हैं बिल्कुल राइट। सर इस क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड करा देते तो अच्छा होता, नीरज यादव। देखो बच्चों आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसकी पीडीएफ तो अवेलेबल नहीं हो पाएगी, ठीक है, मैं पहले ही बता देता हूं, एक्चुअली इसकी पीडीएफ नहीं मिल पाएगी आपको, ठीक है। शिव सिंह, ठीक है, चलो बढ़े आगे। शिव जी, स्पीड का जो स्क्वायर होता है वो आपका एयर का जो फ्रिक्शन होता है ना वो प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। बाकी नॉर्मली जो है डैम्पिंग टॉर्क स्पीड के प्रोपोर्शनल होना चाहिए। किसके प्रोपोर्शनल होना चाहिए? स्पीड के प्रोपोर्शनल होना चाहिए, ठीक है। स्पीड के स्क्वायर में एयर फ्रिक्शन आ जाएगा आपका, ठीक है। चलो बढ़े आगे, चलो। और जैसे पॉइंटर स्टेशनरी हो जाएगा, आपका पॉइंटर जब स्टेशनरी हो जाएगा तो डैम्पिंग टॉर्क का मान भी कितना हो जाएगा बच्चों? जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, स्क्रीनशॉट ले लो। तो ये 2015 का क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों 22, ये कह रहा है, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे। Commonly used instrument in power systems measurement are, आमतौर पर पावर सिस्टम जो उपकरण होते हैं वो होते हैं इंडक्शन टाइप, मूविंग कॉइल और iron, moving iron type, rectifier type या इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप। अब मेरी बात सुनो, बच्चों पावर सिस्टम में हमेशा आप किसकी बात करते हो, मुझे एक बार बताओ। पावर सिस्टम के अंदर जनरली जो आप लोग जनरेशन करते हो, जनरेशन करते हो, जनरल बात कर रहे हैं हम लोग, है ना, जनरेशन करते हो, ट्रांसमिट करते हो, ट्रांसमिशन करते हो, जनरली डिस्ट्रीब्यूशन करते हो, किसका करते हो, किसका करते हो बताओ? एसी का करते हो। किसका करते हो? एसी का करते हो। और इवन ये किलो वोल्ट्स में होता है बच्चों, ठीक है। तो हाई वोल्टेजेस और एसी की बात होती है, ठीक है, एसी की बात होती है। और एसी में वही इंस्ट्रूमेंट काम करते हैं बच्चों, कौन से वाले? केवल इंडक्शन टाइप। और इंडक्शन टाइप के अंदर आपने देखा हो तो दो तरह के इंस्ट्रूमेंट बहुत ज्यादा प्रचलित हैं पावर सिस्टम के अंदर। इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर सबसे ज्यादा जो आपके पॉपुलर है ना बच्चों, इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर्स पॉपुलर से पावर सिस्टम में, ये रिलेस की ऑपरेशंस में काम आते हैं, रिलेस के अंदर। अरे बोलो, ठीक है, बात समझ गए क्या? तो क्या आएगा आपका? सीटी एंड पीटी। और सीटी एंड पीटी जो होते हैं बच्चों हाई के लिए काम आते हैं। तो पावर सिस्टम में कौन आता है? ए। जबकि एक बच्चा ये डी आंसर दे रहा है, कौन सा बच्चा है ये? अमिताभ कुमार। अमिताभ कुमार ए दे रहे हैं, डी कौन सा दे रहा था वो? एक डिलीट भी कर दिया उसने आंसर। शिवजी आंसर दे रहे थे, बोलो शिवजी आंसर दे रहे थे, ठीक है। तो शिवजी मेरे हिसाब से आप समझ चुके होंगे, अरे बोलो, राइट। तो ये अच्छा क्वेश्चन था कि पावर सिस्टम में किस टाइप के इंस्ट्रूमेंट का आमतौर पर यूज होता है। जनरल बात बोला है, हमेशा नहीं। तो यार जनरली तो सीटीपीटी आपको हर जगह मिलेंगे, देखना पावर सिस्टम में कहीं भी चले जाना, सीटीपीटी आपकी पूरी पावर सिस्टम पढ़ते हो आप, पावर सिस्टम आपको सर पढ़ाते हैं। कभी आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक का नाम सुना उसके अंदर? कभी नहीं सुना होगा। और इलेक्ट्रोस्टैटिक सुना होगा तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर करके सुना होगा, वो भी इलेक्ट्रोस्टैटिक कुछ और होता है जो धूल के कणों को कलेक्ट करता है, चार्ज को रिमूव करता है, है ना। तो यहाँ सीटीपीटी का नाम आप जरूर सुनोगे, जैसे ही फॉल्ट आएगा सर कहेंगे सीटीपीटी रिले ऑपरेट हो गई। बात समझ गए क्या? तो हमेशा कौन से इंस्ट्रूमेंट होते हैं बच्चों? इंडक्शन टाइप आपके इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। ये क्लास कब तक चलेगी मेरे भाई? अभी तो शुरू करी मैंने, ठीक है, आठ बजे तक चलती है। चलो बढ़े आगे बच्चों। तो मेरे हिसाब से आप चीजों को समझ चुके होंगे, ठीक है। चलो 22 के बाद आता है बच्चों 23। 23 अब सुनो मेरी बात को, 23 क्या होता है? That is also a good question, ठीक है। Damping of ballistic galvanometer is made small. देखो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर होता है बच्चों, उसके अंदर डैम्पिंग कम रखी जाती है, ये बात ध्यान रखना आप।
डैम्पिंग कम होती है। लेकिन आप एक बात बताऊं मैं आपको, किसमें, बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर में डैम्पिंग कम होती है, ठीक है, ये बात परफेक्ट है। और जो फ्लक्स मीटर होता है ना, फ्लक्स मीटर, फ्लक्स मीटर में हैवी डैम्पिंग होती है, हैवी इलेक्ट्रो मैग्नेटिक डैम्पिंग होती है, ठीक है। अंतर है दोनों में थोड़ा सा ये, ठीक है। और एक खासियत बता दूं आपको मैं, जो आपका बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर होता है यह चार्ज के मेजरमेंट में काम आता है। किसके? चार्ज के मेजरमेंट में, quantity of electricity, quantity of electricity, charge के मेजरमेंट में काम आता है। अब चार्ज क्या होता है बच्चों आपका, करंट होती है आपकी डीक्यू बटे dt। तो अगर मैं बात करूं तो बहुत कम टाइम पर, यानी एक सेकंड अगर आप ले लो तो एक सेकंड के केस में क्या होगा बच्चों, आई बराबर ही डीक्यू हो जाएगा, सीधी सी बात है। तो चार्ज का मतलब होता है मतलब बहुत छोटे टाइम के लिए, ठीक है। अगर आप डीक्यू बराबर लिखें तो डीक्यू बराबर क्या हो जाएगा, आई इंटू डी टी, ठीक है। तो अल्प टाइम के लिए जो करंट होती है एक तरीके से वही आपका चार्ज हो गया। अब इसके लिए क्या होता है कि शॉर्ट के लिए, शॉर्ट टाइम के लिए इंस्ट्रूमेंट का सेंसिटिव होना जरूरी है, सेंसिटिव होना जरूरी है। किसके लिए? अगर आप उसमें क्या करना चाहते हो, बहुत स्मॉल डिफ्लेक्शंस को भी रीड करना चाहते हो तो बहुत ज्यादा सेंसिटिव होनी चाहिए। इनपुट थोड़ा सा भी चेंज हो जाए तो आउटपुट ज्यादा चेंज होना चाहिए, ठीक है। तो सेंसिटिविटी बढ़ाने के लिए हम लोग हमेशा क्या करते हैं, वहां पर डैम्पिंग कम रखते हैं ताकि हमें डिफ्लेक्शन ज्यादा मिले, डिफ्लेक्शन हमें ज्यादा मिले। तो हम क्या चाहते हैं कि डिफ्लेक्शन हमें ज्यादा मिले, यानी पहला जो डिफ्लेक्शन हमें मिले वो ज्यादा मिले, बाद में तो धीरे धीरे वो डैम्प आउट हो ही जाएगा डिफ्लेक्शन आपके ऑसिलेशंस जो है, ठीक है। तो get the first deflection large, यही पहला आंसर, दैट इज ओके। पहले विक्षेपण को बड़ा करने के लिए, उसको ज्यादा प्राप्त करने के लिए get the first deflection large, make the system oscillatory. नहीं, गलत बात है, सिस्टम को ऑस्किलेटरी बनाने से कोई फायदा होता ही नहीं, एक्चुअली हमें तो उसकी सेंसिटिविटी बढ़ानी है, ठीक है। चलो, वॉइस तो ज्यादा है मेरे भाई, वॉइस तो ऑलरेडी ज्यादा है और वैसे भी मैं जोर से बोल ही रहा हूं, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर आपको कम लग रही है तो माइक को मैं थोड़ा सा और पास लगा लेता हूं अब, ठीक है। चलो, make the system critically damp, नहीं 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 नहीं, क्रिटिकली डैम्पिंग के लिए ऐसा नहीं किया जाता है। गेट द मिनिमम ओवरशूट ये भी नहीं है, मिनिमम ओवरशूट भी नहीं है, ठीक है। तो सेंसिटिविटी बढ़ाने के लिए, क्योंकि एक बात ध्यान रखना, गैल्वेनोमीटर जो होता है वो ज्यादा सेंसिटिव होना ही चाहिए, गैल्वेनोमीटर मस्ट बी ज्यादा सेंसिटिव। अरे बोलो, ठीक है, साइंड इज गुड, ठीक है, ठीक है, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, चलो बढ़िया, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपको सारी चीजें समझ में आ चुकी होगी, बोलो, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा बच्चों? Answer should be A, got it. Controlling torque zero होगा ना, बिल्कुल सही बात है बिट्टू अंसारी। कंट्रोलिंग टॉर्क यहां भी नहीं होता है और यहां भी नहीं होता है, वो स्पिंडल के थ्रू यहां पर क्या करते हैं, नॉट स्पिंडल, यहां पर सस्पेंशन टाइप हम सपोर्ट यूज करते हैं, ठीक है, सस्पेंशन टाइप, तो थोड़ा बहुत कंट्रोलिंग वहां से मिल जाता है, बाकी कोई स्प्रिंग वगैरह हम लोग यूज में नहीं लेते। पॉइंट ओके है, ठीक है बच्चों, बढ़े आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। और ये क्वेश्चन भी आपका 27 अगस्त 2015 में आया हुआ है RRB के अंदर, ठीक है। तो हम लोग ईयर वाइज चल रहे हैं, ठीक है, चलो टॉपिक वाइज नहीं चल रहे, अपन ईयर वाइज चल रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बच्चों, alternating current is measured by, alternating current को किससे नापा जाता है, ठीक है। पहला कह रहा है इंडक्शन अमीटर, भैया हो सकता है। परमानेंट मैग्नेट टाइप, गलत बात है, ये तो केवल डीसी पे काम करता है बच्चों, ये तो किस पर काम करता है, केवल डीसी पर। इलेक्ट्रोस्टैटिक अमीटर होता ही नहीं है, जो चीज होती नहीं है उसका ऑप्शन देके क्या करोगे भाई, जो चीज होती नहीं है वो बना दी। और moving non repulsion type volt meter, भाई वोल्ट मीटर से कैसे करंट नाप लोगे तुम। RRB -JE 27/8/2015 में क्वेश्चन आया है और आंसर शुड बी क्या आएगा बच्चों, ए। तो आंसर आपका क्या आएगा बच्चों, A is the correct answer. तो मेरे हिसाब से आप बात को समझ चुके होंगे, ए आंसर आपका 100% होगा, ठीक है। तो इसमें तो मेरे हिसाब से आपको ज्यादा सोचने की जरूरत भी नहीं थी, बोलो, ठीक है। चलो सिंटू कुमार आ गए क्या आप, चलो अच्छी बात है। 56 बच्चे लाइव हैं, एटलीस्ट आप लाइक करिए, ठीक है, लाइक करिए वीडियो को, ताकि देखो एक लाइक करने से क्या होता है कि थोड़ा सा लगता है कि बच्चा इंटरेस्ट ले रहा है, तो हम कुछ ना कुछ नया आपके लिए हमेशा जरूर लेकर के आते हैं और ये आपकी डिमांड पे ही होता है, ठीक है। अब RRB -JE की अभी तो हमने थ्योरी क्लास मतलब प्रैक्टिस चलाई है, फिर थ्योरी क्लासेस भी चलाएंगे, वो टॉपिक भी आपको कराएंगे जो SSC-JE और इसमें वैसे RRB और एसएससी में डिफरेंस नहीं है, लेकिन कुछ टॉपिक अगर हैं तो वो भी हम आपको करवा देंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर बच्चों, ट्वेंटी फिफ्थ पर आते हैं। ट्वेंटी फिफ्थ को स्टार बना लो, क्योंकि देखो ये एक बार RRB -JE में आ गया है तो इट में भी कि आपको अदर जेई में मिल जाए, इट में भी कि यूपीपीसीएल जेई में मिल जाए आपको, ठीक है। चलो ठीक है, चलो अब देखो क्या आएगा यहाँ पर बच्चों, मोस्ट सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर इज, ठीक है, सबसे ज्यादा सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर कौन सा होता है? मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर होता है, बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर होता है उसके अंदर सेंसिटिविटी बढ़ाने के लिए, क्या बढ़ाने के लिए बच्चों, अभी जस्ट बताया था आपको, सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए। इसका मतलब ये हुआ था कि फास्ट डिफ्लेक्शन को, फास्ट डिफ्लेक्शन को क्या रखना है बच्चों, लार्ज करने के लिए, लार्ज रखने के लिए, लार्ज रखने के लिए, फास्ट डिफ्लेक्शन को लार्ज रखने के लिए, सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करते हैं बच्चों, डैम्पिंग का मान कम रखते हैं। डैम्पिंग क्या रखते हैं, कम रखते हैं। तो कौन सा ऐसा गैल्वेनोमीटर है जिसकी सेंसिटिविटी सबसे ज्यादा होती है? इलास्टिक गैल्वेनोमीटर बच्चों, इस तरीके का कोई नाम नहीं होता है, ठीक है। वाइब्रेशनल गैल्वेनोमीटर होता है, ये एसी पर काम करता है, 50 से 60 हर्ट्ज, याद है, पावर फ्रीक्वेंसी रेंज, लेकिन ये मोस्ट सेंसिटिव नहीं होता है, ठीक है। अगला है बच्चों ये डुडल्ब, डुडल्ब करके, डुडल्ब करके, पता नहीं डुडल्ब क्या है ये, ठीक है, इस तरीके का भी कोई नाम नहीं होता है। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक अमीटर आया था, इस तरीके से दो नाम एक्स्ट्रा डाल दिए। और स्पॉट बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर बच्चों, एक बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर ही है, स्पॉट लगा दिया मतलब इसकी सेंसिटिविटी बहुत ज्यादा है, सीधी सी बात है, ठीक है। तो ballistic galvanometer is the correct answer, ठीक है। यस अनन्या, 120 हर्ट्ज आप बोल सकते हैं, पावर फ्रीक्वेंसी रेंज बिल्कुल सही है, 125 हर्ट्ज तक आप बोल सकते हैं, डोंट वरी, ठीक है। पावर फ्रीक्वेंसी रेंज के लिए काम में लेते हैं, लेकिन जनरली 50-60 हर्ट्ज भी आप बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। तो शिव सिंह जी आंसर कौन सा आएगा बच्चों, डी। अब RRB -JE 2015 में आया है, इट मे बी कि अगले किसी एग्जाम में आपको मिल जाए और इट मे बी आपको रेलवे के अंदर ही मिल जाए। समझ गए क्या मेरी बात को? अरे बोलो बच्चों, बोलो जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। बताओ पॉइंट इज क्लियर और नॉट, बोलो, बढ़े आगे, बताओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता हूं, ठीक है। चलो बच्चों, इसको भी नोट्स के अंदर नोट कर लेना, इसको नोट्स के अंदर नोट कर लेना, डेटा बेस्ड क्वेश्चन है। An induction meter can handle current up to, induction meter जो होते हैं, ठीक है, इंडक्शन टाइप के जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ये बताओ पहली बात तो ये किस पर काम करते हैं बच्चों, केवल एसी पर काम करते हैं, याद है आपको, काम करते हैं। इनका जो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है that is proportional to the frequency into I one into I two sine of del, ये इनका इक्वेशन होता है। ये यहाँ चाहो तो आप phi one into phi two कर सकते हो, ठीक है। ये इनका इक्वेशन होता है, जहां पर डेल्टा क्या होता है बच्चों आपका, डेल्टा होता है फाइव वन और फाइव टू के बीच का एंगल। अब सुनो, इंडक्शन टाइप मीटर में आप ये बताओ कौन है जो आपके दिमाग में आता है इंडक्शन का नाम लेते ही? सर ट्रांसफॉर्मर आता है, ट्रांसफॉर्मर आता है सर। ट्रांसफॉर्मर मतलब सर सीटीपीटी आते हैं। क्या आते हैं बच्चों? सीटीपीटी आते हैं। और सीटीपीटी आपको पता होना चाहिए हाई वोल्टेजेस और हाई करंट के लिए काम में लिए जाते हैं, ठीक है। सर बार्क साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए कुछ हिंट, अब वो उस हिंट तो अलग से बात करेंगे, ठीक है बच्चों। तो सीटीपीटी तो हमेशा ध्यान रखना हाईएस्ट वाला आंसर टिक करना इसमें, मतलब सब हाईएस्ट वाला ही होता है। इंडक्शन टाइप जो होते हैं उनमें करंट ज्यादा ही होती है कंपेयर टू जो एक नॉर्मल इंस्ट्रूमेंट्स आपके होते हैं, क्योंकि इसमें इंडक्शन होता है बच्चों, करंट कैरिंग कैपेबिलिटी ज्यादा होती है, ठीक है। चलो तो आंसर क्या टिक करोगे? Answer should be maximum tick करोगे हमेशा, D is the correct answer. Hundred की जगह अगर 120 एम्पियर भी होता, 100 ऊपर है 120 नीचे, तो मैं 120 को ही टिक करता। समझ गए क्या मेरी बात को? बोलो फिर मैं किसको टिक करता? 120 को ही टिक करता। बात समझ में आ गई क्या? अरे बोलो, स्क्रीनशॉट भी ले लिया करो, इसीलिए मैं साइड में हो जाता हूँ। RRB -JE वही पेपर है बच्चों, 27/8/2015 में आया था। बोलो डन? चलो बताओ डन, बड़े अगले आगे। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों 27 नंबर, 27 नंबर क्वेश्चन है आपका, और ये क्या कह रहा है? Induction type single phase, induction type single phase energy meter measure electric energy in, किसमें एनर्जी को मेजर करता है बच्चों ये? किलोवाट। वन यूनिट जो होती है बच्चों वो किसके बराबर होती है आपकी? वन किलोवाट आवर के बराबर होती है। One unit is equal to one kilowatt hour. एक यूनिट जो होती है बच्चों वो किसके बराबर होती है? वन किलोवाट आवर के बराबर। तो चंदन कुमार मेरे भाई थोड़ी सी इसका मान रख ले इस एनर्जी मीटर का, ठीक है। वीएआर मत बोल, वो रिएक्टिव पावर होती है, वोल्ट एम्पियर रिएक्टिव, वो रिएक्टिव पावर मेजर करने का जो मीटर होता है वो मेजर करता है। तो क्या आंसर आएगा बच्चों? किलोवाट, ये वॉट मीटर करता है, वाट आवर नहीं होते उसमें, किलोवाट आवर, क्योंकि एक यूनिट यूनिट के हिसाब से गिनता है वो, ठीक है। और ये तो मैंने बता ही दिया, वीएआर कौन करता है बच्चों? ये वीआर मीटर होता है एक, जो रिएक्टिव पावर मेजर करता है, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा बच्चों इसका? सी आंसर आएगा। बात समझ गए क्या? आंसर क्या आएगा बच्चों इसका? C is the correct answer. बात समझ गए क्या? ठीक है, चलिए डन। स्क्रीनशॉट लीजिए, लाइक जिन बच्चों ने नहीं किया है लाइक करिए, और कल से वीडियो प्राइवेट होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो जो बच्चे लाइव नहीं आ रहे हैं वो थोड़ा सा ध्यान रखें, इस बात का जरूर ध्यान रखें, ठीक है। चलो बढ़े आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। डन, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बच्चों, which of the following is are an essential part of a motor meter. Motor meter के असेंशियल पार्ट कौन कौन से होते हैं बताओ बच्चों, इनमें से कौन कौन से होंगे, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, बताओ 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 बताओ, जल्दी से बताओ क्या आएगा? एन ऑपरेटिंग टॉर्क सिस्टम नहीं भाई, कौन कौन से अनिवार्य भाग है, ठीक है। हाँ, ऑपरेटिंग टॉर्क तो खैर होता है जिसको अपन ड्राइविंग टॉर्क बोलते हैं बच्चों। कौन सा टॉर्क बोलते हैं? ड्राइविंग टॉर्क बोलते हैं, सही है क्या? बोलो, ड्राइविंग टॉर्क बोलते हैं, सही है। नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट क्या आएगा? अब ब्रेकिंग डिवाइस, ब्रेकिंग भी होता है बच्चों, परमानेंट मैग्नेट प्लेस करके। क्या प्लेस करते हैं हम लोग? परमानेंट मैग्नेट, जो ब्रेक मैग्नेट का काम करती है, जो एल्यूमिनियम डिस्क के अंदर एक ब्रेकिंग टॉर्क प्रोड्यूस करती है ताकि उसकी स्पीड क्या मेंटेन रहे, कांस्टेंट बने। अच्छा, अनन्या कह रहे हैं सर मोटर मीटर क्या होता है? सुनो, मोटर मीटर का मतलब होता है जिसके अंदर डिस्क घूमती है। मेरी बात समझ गए क्या? मोटर का मतलब होता है भाई, मोटर में क्या होता है, रोटर घूमता रहता है ना कंटिन्यूअसली। तो आपको जो एनर्जी मीटर पढ़ाया जाता है क्लास के अंदर, जो इंडक्शन टाइप होता है जिसके अंदर डिस्क कंटिन्यूअसली घूमती है, भाई एक तो डिफ्लेक्शन होता है, डिफ्लेक्शन दिया चला गया, एक में डिस्क कंटिन्यू रोटेट होती है। तो जिनमें डिस्क कंटिन्यू रोटेट होती है ना, वो आपका क्या होता है, हाँ, जिनमें डिस्क कंटिन्यू रोटेट होती है उनको हम लोग क्या बोलते हैं, मोटर मीटर। तो, तो आई थिंक क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलो बढ़े आगे। रिवोल्यूशन रजिस्टिंग डिवाइस बताओ, रजिस्टिंग सिस्टम होता है नहीं होता है? बिल्कुल होता है सर। कैसे होता है? जहां पर हम लोग क्या करते हैं, नंबरिंग नोट करते हैं, याद है 420 लिखा, ठीक है, और यहाँ पर ये, तो ये रजिस्टिंग सिस्टम नहीं होता है क्या, जो उसको नोट करने का काम करता है? अरे बोलो, ठीक है। तो ये भी होता है, तो तीनों ही होते हैं, यानी ऑपरेटिंग टॉर्क सिस्टम, ड्राइविंग होता है, ब्रेकिंग होता है और रिवोल्यूशन रजिस्टिंग डिवाइस होता है। तो आंसर कौन सा जाएगा बच्चों? डी। ये भी RRB -JE का उसी दिन आया हुआ क्वेश्चन है। बोलो, यस चंदन परफेक्ट। कल से वीडियोस प्राइवेट होना शुरू हो जाएंगे, इसलिए लाइव आया करो अब आप लोग, ठीक है। पहले ही बता देता हूं, बात समझ गए, क्योंकि आपको चारों ऑप्शंस हम एक्सप्लेन कर रहे हैं हर चीज को।
आपको हर ऑप्शंस को हम डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। चलो आगे बढ़े बच्चों, नेक्स्ट वाले पॉइंट पर आ जाते हैं। आगे बढ़े बच्चों, बताओ, बोलो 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 जल्दी से। चलो डन, बढ़े आगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? 29, ठीक है, 29। देखो, इस instrument which measure the insulation resistance of an electrical circuit relative to earth and one another. अच्छा एक बात बताओ आप मुझे, बोलो, ठीक है, चलो होगा तो क्या होगा उससे? भाई उससे कुछ नहीं होगा, बस यही है कि आप एक बार लाइव आना शुरू कर दोगे, ठीक है, वो तो लाइव भाई होगा ही होगा, कंफर्म है, ठीक है। अब उसमें मैं क्या कर सकता हूँ? आप एक बात बताओ, आपको मेगर पढ़ाया जाता है, मेगर के अंदर क्या होता है पता है आपको? एक हैंड ड्रिवन जनरेटर होता है बच्चों। क्या होता है? एक हैंड ड्रिवन जनरेटर होता है। कितने टर्मिनल्स होते हैं इसमें? तीन टर्मिनल। कितने होते हैं बच्चों? विजय जी तीन टर्मिनल होते हैं। अर्थ होता है, फेज होता है और एक टर्मिनल और होता है जिसको आप गार्ड टर्मिनल बोलते हैं, सही है, ठीक है। अब होता क्या है बच्चों, इस मेगर के अंदर जब हम इसको घुमाते हैं तो ये लगभग 160 आरपीएम पर घूमता है। कितने आरपीएम पर? 160 आरपीएम पर। और 160 आरपीएम पर परमानेंट मैग्नेट डीसी जनरेटर होता है। इसमें क्या होता है बच्चों? परमानेंट मैग्नेट जी, क्यू सिंह सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है। अनन्या 160 आरपीएम होती है, बिल्कुल सही बात है। 160 इज द स्पीड, ठीक है। तो ये कह रहा है कि एक ऐसा उपकरण जो पृथ्वी, पृथ्वी अर्थ, अर्थ मतलब ये वो पृथ्वी नहीं है एक्चुअली, ये पृथ्वी का मतलब वो नहीं हुआ कि आप जो है धरती की बात करें, अर्थ का मतलब है कि जो हम अर्थिंग करते हैं वो चीज, ठीक है। और दूसरे के सापेक्ष विद्युत परिपथ का इंसुलेशन का प्रतिरोध नापता है बच्चों। तो एक ही तो चीज है बच्चों, टेंजेंट गैल्वेनोमीटर एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट होता है बच्चों, एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। इससे एक तरीके से करंट नापी जा सकती है। मेगर तो आपका ये हो ही गया। करंट ट्रांसफार्मर किसके लिए करते हैं बच्चों? एक्सटेंशन ऑफ रेंज ऑफ कौन बच्चों? अमीटर। और थर्मिस्टर क्या करता है बच्चों? टेम्परेचर मेजरमेंट के लिए काम आता है, जो कि क्या करता है? टेम्परेचर को चेंज इन रेजिस्टेंस में कन्वर्ट करता है। सर ये और बता देना, इसमें जीरो कब इंडिकेट करता है? देखो जीरो कब इंडिकेट करेगा, जब सर्किट क्लोज होगा ना आपका, तब ये जीरो इंडिकेट करता है। यानी इंसुलेशन अगर प्रॉपर है तब तो इंफिनिटी ओम दिखाएगा, और अगर कहीं इंसुलेशन फेल हो गया तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा ना, तब ये जीरो ओम दिखाएगा। बात समझ में आ गई कि आपको? बोलो, राइट।
जी बिट्टू अंसारी परफेक्ट, ठीक है, बात समझ गए क्या, राइट। तो इंसुलेशन की टेस्टिंग करते हैं हम लोग। चलो तो यहां पर आंसर क्या आएगा बच्चों, answer should be B, B is the correct answer. बताओ बच्चों, B is the correct answer. चलो बढ़े आगे, स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको बच्चों, the house hold energy meter. बच्चों ये तो क्लास के अंदर आपको बताया जाता है कि एनर्जी मीटर जो होता है वो एक तरीके से एक तो मोटर मीटर है, पहली बात तो ये बता दूं आपको कौन सा मीटर होता है, मोटर मीटर, यानी जिसके अंदर डिस्क कंटिन्यूअसली घूमती है, ठीक है। और इसमें एडी करंट डैम्पिंग अपन बोल सकते हैं, एडी करंट बाय डिस्क, ठीक है, बाय डिस्क, डिस्क के अंदर आपकी आती है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको और बात बता देता हूं, एनर्जी मीटर जो होता है ना बच्चों, ये एनर्जी मीटर आपका एक इंटीग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है। कैसा होता है बच्चों, it is the integrating type instrument. किस तरीके का होता है जी, जी एनर्जी मीटर होता है, ठीक है। तो अब आप बताओ क्या आएगा, सी आंसर दे रहे हैं बच्चे, विक्रम कह रहे हैं सी, क्यू सिंह सी, शिवजी क्यू सी कह रहे हैं, बिट्टू अंसारी भी सी कह रहे हैं, ठीक है। चेक करता हूं, एन इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट, इंडिकेटिंग नहीं है बच्चों, रिकॉर्डिंग नहीं, रिकॉर्डिंग भी नहीं है, एन इंटीग्रेटिंग बिल्कुल सही है, एकीकृत प्रकार का, इसको अपन हिंदी में बोलते हैं बच्चों एकीकृत प्रकार का उपकरण है, ठीक है। तो C is the correct answer. वही RRB -JE बच्चों 2015 के अंदर ये आया था जब आप बहुत ही छोटे थे, बोलो, ठीक है। तो बात समझ गए होंगे आप लोग, क्वेश्चन डन। अरे बोलो, ये तो अपनी एमसीक्यू में भी है बच्चों, और ये हर साल किसी न किसी एग्जाम में जरूर आ जाता है। चलो बढ़े आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यस, इंटीग्रेटिंग सही है, C is the correct answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं बच्चों 31 के अंदर, the pointer of an integrating indicating instrument should be. मेरी बात सुनो, मैं आपको एक बात बताऊं, पॉइंटर की बात नहीं कह रहा हूं मैं, इंडिकेटिंग जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, इनका मूविंग सिस्टम, मूविंग सिस्टम जो है बच्चों, मूविंग सिस्टम हमेशा वेट में वेरी लाइट होना चाहिए। कैसा होना चाहिए बच्चों? Very light. मूविंग सिस्टम का मतलब है बच्चों कॉइल्स आ गई जो मूविंग करता है, जितना पार्ट, स्पिंडल हो गया, पॉइंटर हो गया, ये सभी आपके क्या होने चाहिए, वेरी लाइट होने चाहिए। क्यों? वजन कम होगा तो फ्रिक्शन क्या करेंगे बच्चों, कम आएगा। फ्रिक्शन कम आएगा तो फ्रिक्शनल एरर भी कम आएगी। बात समझ गए क्या? फ्रिक्शन कम होगा तो फ्रिक्शनल एरर भी कम होगी। और यही कारण है कि जो आपका पॉइंटर होता है वो किसका बनाया जाता है बच्चों? पॉइंटर को एल्युमिनियम का बनाया जाता है। किसका बनाते हैं हम लोग? एल्युमिनियम का। किसका बनाते हैं? एल्युमिनियम का। ठीक है, तो अब आप मुझे जवाब दो क्या आना चाहिए। RRB -JE उसी दिन का पेपर है 2015। Very light is the correct answer. बच्चों लाइट भी होगा ऑप्शन में, लेकिन लाइट को भी टिक नहीं करना है, वेरी लाइट को टिक करेंगे। ठीक है, बहुत ही हल्का होना चाहिए, बहुत ही हल्का होना चाहिए। बात समझ गए क्या बच्चों? Right, yes, A is the correct answer. और बाकी बच्चे कह रहे हैं सर एनर्जी मीटर में ऑप्शन में कि क्यों इंटीग्रेटिंग, तो क्या कह रहे हो ये सर? एनर्जी मीटर ऑप्शन में बोथ बोल सकते हैं क्योंकि इंटीग्रेटिंग तो है ही, लेकिन इंस्टेंटेनियस रीडिंग भी शो करता है। भाई मेरे इंडिकेटिंग कैसे बोल सकता है उसको? इंडिकेटिंग कैसे बोल देगा? ऐसे तो इंडिकेटिंग तो सभी हो जाएंगे, रिकॉर्डिंग को भी तो इंडिकेटिंग बोल देगा भाई, रीडिंग तो सभी तेरे को दिखाएंगे, सभी दिखाएंगे ना कुछ ना कुछ तो। ठीक है, राजीव कुमार जी कह रहे हैं प्ला, प्लास्टिक का भी बना सकते हैं क्या? भाई बना सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है भाई, सस्ता पड़ जाएगा, अच्छी बात है, हल्का भी होगा, अच्छी बात है तो। ठीक है, राइट। चलो, क्योंकि आजकल तो बहुत सारी चीजें चेंज हो गई। ठीक है भाई, प्लास्टिक इतना अच्छा आने लग गया कि वो भी मैकेनिकली अच्छा होता है। ठीक है, चलो, लेकिन ऑप्शंस में आप किसको टिक करोगे? एल्यूमिनियम को। ठीक है, चलो मेरे हिसाब से स्क्रीनशॉट हो गया होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं बच्चों। टिक तो आपको मेटल को ही करना पड़ेगा। ठीक है, चलो अब आप यूं कहें कि सर मटके को प्लास्टिक का बना सकते हैं क्या? तो मटका प्लास्टिक का भी बन सकता है, लेकिन मटका बोल रहे तो फिर मिट्टी का ही बोलेंगे कि भाई मटका बना रहे हैं तो भाई मिट्टी वाला ही रहेगा मटका। ठीक है, बात समझ गए क्या? बाकी प्लास्टिक का भी मटका हो सकता है, लेकिन अगर मैं मटका बोलूं तो आपके दिमाग में तुरंत मिट्टी का ही मटका आना चाहिए। समझ लो मेरी बात को, मैं प्लास्टिक के मटके की बात ही नहीं करूंगा। तो जब भी पॉइंटर की बात होगी एल्यूमिनियम की ही बात हम लोग करेंगे। ठीक है मेरे भाई निकिता जी, प्लास्टिक मुंह क्यों नहीं करेगा? जब आप उसको स्पिंडल के साथ अटैच करोगे, मुंह तो कॉइल करेगी, स्पिंडल करेगा तो पॉइंटर करेगा, सीधी सी बात है। ठीक है, चलो मैग्नेटिक या नॉन कंडक्टिंग मटेरियल होना चाहिए ना। ए मेरे भाई, ये पॉइंटर की बात कर रहा है। ठीक है, पॉइंटर हमेशा लाइट वेट होना चाहिए। पॉइंटर कंडक्टिंग हो नॉन कंडक्टिंग हो, उससे क्या फर्क पड़ेगा? तुम्हें तो केवल इंडिकेट करेगा ना। आ रही बात समझ में? केवल इंडिकेट करेगा ना। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे, 32 में आते हैं।
In majority of instrument damping is provided by, देखो डैम्पिंग जो ज्यादातर इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनमें डैम्पिंग किसकी प्रोवाइड करते हैं भैया? फ्लूइड फ्रिक्शन की तो नहीं करेंगे, ठीक है। इसमें लिक्विड होता है, ऑयल होता है तो पैसे लगेंगे, प्लस ऑयल की क्रिपिंग होगी तो इंस्ट्रूमेंट को क्लीन नहीं रख पाएंगे, ठीक है। इसका यूज वहां करते हैं जहां पर टॉर्क, जहां टीडी क्या होता है बच्चों, टीडी मिनिमम होता है, जहां पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क क्या होता है बच्चों, मिनिमम होता है, जहां पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क क्या होता है आपका, मिनिमम होता है। स्प्रिंग कंट्रोलिंग, भैया ये तो कंट्रोलिंग होती है, ये डैम्पिंग कब से हो गई आपकी? स्प्रिंग तो कंट्रोलिंग होती है, डैम्पिंग नहीं होती है, और पोर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर यूज की जाती है कंट्रोलिंग, ठीक है, not the damping. Yes, best कौन सी होती है? एडी करंट डैम्पिंग, और मोस्ट ऑफ द इंस्ट्रूमेंट में हम कोशिश यही करते हैं कि एडी करंट डैम्पिंग ही रहे। तो in majority of the instrument damping is provided by eddy current. बाकी ये तो कभी हो ही नहीं सकता यार, फ्लूइड फ्रिक्शन डैम्पिंग ठीक है, लेकिन स्प्रिंग कहां से आ गया भाई? तो एलिमिनेशन टेक्निक से भी कर सकते थे आप इसको, तो अगर ये आपको नहीं भी आता ना तो आप इसको एलिमिनेशन टेक्निक से भी कर सकते थे। बात समझ गए क्या? राइट, तो option C is the correct answer. और फ्लूइड फ्रिक्शन अपन कहाँ यूज में लेते हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्ट मीटर के अंदर यूज में लेते हैं, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप के इंस्ट्रूमेंट होते हैं, इनका एक वोल्ट मीटर भी एग्जिस्ट करता है। मैंने क्वेश्चन करवा दिया आपको, अब ये मत कहना कि सर क्वेश्चन नहीं हुआ है, ठीक है। जी जी अनन्या बिल्कुल सही है, एडी करंट यूज करते हैं पीएमएमसी हॉट, हॉट वायर टाइप है ना, और एनर्जी मीटर के अंदर। आकाश जायसवाल कह रहे हैं selected UPPCL JE UPPCL batch 28 first shift. अच्छी बात है, आपको बहुत बहुत बधाई आकाश जी कि आप जेई बन गए हैं, आपका सिलेक्शन हो गया, बहुत बहुत आपको congratulation from the entire team of Engineers Academy and Nimbus Learning. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, बाकी बच्चों आपका भी सिलेक्शन हो जाए जल्दी से। और यूपी की खासियत यही है कि हर साल वैकेंसी आती है, एक नहीं दो दो बार आती है। ठीक है, चलो एन अमीटर इज है, बच्चों अमीटर क्या होता है? तो अमीटर बच्चों किस तरीके का इंस्ट्रूमेंट होता है? देखो सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट, देखो आपको एक बात बताऊं मैं, जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, पूरा परिवार बताता हूं मैं आपको। जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, इनका पूरा परिवार बताता हूं। ये पहले दो, दो जने, दो भाई थे इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट, दो, दो कौन कौन से? एक आपके एब्सोल्यूट होते थे, मतलब होते, और एक आपके सेकेंडरी होते हैं। ठीक है, एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट वो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट वो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो आपको डायरेक्ट रीडिंग नहीं देते हैं, रीडिंग देते हैं in the form of constant. ठीक है, और ये कौन कौन से होते हैं बच्चों एब्सोल्यूट में आपके? एक होता है टेंजेंट गैल्वेनो मीटर। कौन होता है बच्चों? टेंजेंट गैल्वेनोमीटर। इसके अंदर मैग्नेटिक नीडल होती है, चुंबकीय सुई होती है इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद आपका आता है बच्चों देन रिलायंस करंट बैलेंस, क्या आता है? रिलायंस करंट बैलेंस। और एक होता है बच्चों एब्सोल्यूट इलेक्ट्रोमीटर। ये तीन नाम तो याद रख ही लेना, और मैग्नेटिक नीडल भी बोल सकते हो आप, ठीक है। ये केवल आपको क्या करते हैं, डायरेक्ट रीडिंग नहीं देते, in the form of constant की फॉर्म में देते हैं। बिल्कुल सही है क्यू सिंह आपका answer, current relying relies current balance बोलेंगे, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो, जबकि सेकेंडरी जो होते हैं बच्चों, ये तीन तरीके के होते हैं जो डायरेक्ट रीडिंग देते हैं। इंडिकेटिंग होते हैं, इंडिकेटिंग होते हैं, रिकॉर्डिंग होते हैं और इंटीग्रेटिंग होते हैं, ठीक है। ये तीन तरीके के आपके होते हैं, ठीक है। अब सुनो मेरी बात को, अमीटर, अब देखो जनरली जो हमारे अमीटर होते हैं बच्चों वो इंडिकेटिंग टाइप के ही होते हैं। जनरली जो अमीटर्स हमारे होते हैं, जैसे पीएमएमसी हो गया, ईएमएमसी हो गया, एमआई हो गया, तो वो किस तरीके के होते हैं बच्चों? इंडिकेटिंग टाइप के। अब जो इंडिकेटिंग टाइप का होगा बच्चों वो सेकेंडरी के अंदर ही तो आएगा आपका, तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा बच्चों? A is the correct answer, ठीक है। बोलो बच्चों, ठीक है। चलो आगे बढ़े बच्चों, बढ़े आगे, ठीक है। Sir all secondary instruments are calibrated, बिल्कुल सही है राजीव कुमार शर्मा, इससे किया जाता है सेकेंडरी, हाँ बिल्कुल सही है। स्टैंडर्डाइजेशन में काम में लेंगे, कैलिब्रेशन में काम में लेंगे, किसको? एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट्स को, ठीक है बच्चों। चलो तो आई थिंक पूरा क्लियर हो गया होगा। चारों ऑप्शंस को एक साथ करने से फायदा ये हो जाता है कि एक घंटे में आते हैं, प्रैक्टिस की प्रैक्टिस भी हो रही है आपकी और सब्जेक्ट सब्जेक्ट भी आपका कनेक्टेड है, ठीक है। तो अच्छी बात है, रिवीजन पूरा हो जाता है बढ़िया से। चलो बड़े आगे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी फोर्थ नंबर, ठीक है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या है? अभी वही क्वेश्चन चल रहे हैं बच्चों 2015 वाले, ठीक है, जब आप लोग बहुत छोटे थे। चलो, the function of shunt in an ammeter is to, ammeter में शंट का क्या काम होता है बच्चों? तो शंट का काम क्या होता है, जैसे ये मान लो अमीटर है, तो अब इसमें तो करंट कम जाएगी। अब मान लो मुझे ज्यादा करंट मेजर करनी, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा बच्चों, एक शंट लगाता हूं ताकि हाई अमाउंट की करंट, हाई करंट क्या हो जाए, हाई करंट को क्या करने के लिए, बाईपास करने के लिए, हाई करंट को क्या करते हैं, इससे बाईपास करते हैं ताकि उसकी रेंज क्या हो जाए बच्चों, एक्सटेंड हो जाए। रेंज क्या हो जाए, एक्सटेंड।
रेंज एक्सटेंड हो जाए। तो चेक करते हैं कि रेंज एक्सटेंशन वाला ऑप्शन किसमें है। तो देखो बाईपास द करंट, बिल्कुल सही बात है, करंट को क्या करते हैं बच्चों, बाईपास करते हैं। Increase the sensitivity of the ammeter. देखो आपको मैंने एक बात बताई थी, आपने पढ़ा हो तो गैल्वेनोमीटर की करंट सेंसिटिविटी होती है एस आई बराबर बी ए एन अपॉन के, और ये आपको पता है कि ये रेजिस्टेंस पर निर्भर नहीं करती है। ये क्या रहती है, current sensitivity. Current sensitivity of the galvanometer is always remains, क्या रहता है बच्चों, कांस्टेंट रहता है। बच्चों कल से वीडियो प्राइवेट होने लग जाएगा, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। तो ट्राई टू कि आप लाइव आए क्लास के अंदर, ठीक है। अगर हम इतनी मेहनत आपसे आपके लिए कर रहे हैं तो आपको भी एटलीस्ट मेहनत करनी पड़ेगी थोड़ी सी, ठीक है। तो सेंसिटिविटी रेजिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करेगी, रिमेन्स कांस्टेंट, ठीक है। तो अब इंक्रीज इन द सेंसिटिविटी, ये गलत बात है, सेंसिटिविटी इस पर डिपेंड नहीं करेगी। हाँ, स्प्रिंग कांस्टेंट अगर आप कम कर दोगे सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा दोगे सेंसिटिविटी बढ़ जाएगी, एरिया कॉइल का बढ़ा दोगे बढ़ जाएगी, नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाओगे बढ़ जाएगी, ठीक है। चलो अब देखो अगला पॉइंट फिर क्या कह रहा है, increase the resistance of the ammeter. गलत बात है भाई, अमीटर का रेजिस्टेंस क्यों बढ़ाएंगे हम जानबूझ के? अमीटर का रेजिस्टेंस तो हमेशा क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए। अमीटर का रेजिस्टेंस हमेशा कम से कम होना चाहिए, समझ गए। आइदर इंक्रीजिंग द सेंसिटिविटी और अमीटर बाईपासिंग द करंट, नहीं नहीं नहीं, सेंसिटिविटी पर नहीं, bypassing current is okay but this is not the okay. तो हम लोग शंट में रेजिस्टेंस क्यों लगाते हैं, ताकि करंट बाईपास हो जाए और उसकी रेंज बढ़ जाए। तो दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन, ये भी टिक कर सकते हो, ये भी टिक कर सकते हो, either to to bypass the current और increase to extend the range. तो ऑप्शन कौन सा टिक करोगे बच्चों, A is the correct answer, ठीक है। RRB JE railway recruitment board, और देखो रेलवे के अंदर हो सकता है कि वैकेंसी अब आई जाए कुछ एक दिनों में, ठीक है। तो तैयारी अपनी अच्छे से रखना। और एक वीडियो भी nimbus Learning यूट्यूब पर आने वाला है कि किस तरीके से आप सिलेबस को कवर करें electrical engineering के अंदर और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के अंदर, ठीक है। चलो मेरे हिसाब से हो गया बच्चों, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी से। जी सत्यम, यस, यूपीपीसीएल इलेक्ट्रिकल का रिजल्ट आ चुका है, ए का आ गया, राइट। चलो बढ़े आगे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यस, अगला कह रहा है बच्चों द मल्टीप्लायर, मल्टीप्लायर जो होता है बच्चों, the multiplier and the meter coil in a volt meter are. अब आप सब जानते हो यार, कितनी बार पढ़ा दिया मैंने यार ये चीजें।
मतलब ये तो अब इतना जबरदस्त आपको याद हो गया कि पूछो ही मत। मल्टीप्लायर हम लोग क्यों लगाते हैं? ताकि वोल्टेज को बाईपास कर दें एक तरीके से, वोल्टेज का ड्रॉप कराने के लिए, ताकि इसकी रेंज बढ़ जाए। और ये हाई वैल्यू का होता है, कहाँ लगाते हैं बच्चों इसको? कोयल के साथ। ये मीटर की कोयल ही तो है, ये मीटर की क्या होती है बच्चों? कोयल ही तो होती है। तो मीटर की कोयल है तो हमेशा किसमें लगाएंगे? सीरीज में। बच्चों ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन था यार, A is the correct answer. अच्छा आरएसी का मान क्या होता है बच्चों? M minus one into R M होता है। किसका बनाते हैं बच्चों इसको? कॉन्स्टेंटन या कॉन्स्टेंटन या यूरेका का बनाते हैं। क्या कंपोजिशन होता है बच्चों कॉन्स्टेंटन का? पचपन परसेंट तो निकिल होता है और पैंतालीस परसेंट आपका कॉपर होता है। पैंतालीस परसेंट आपका कॉपर होता है। बात समझ गए क्या? बोलो। राइट, तो I think सब कुछ क्लियर हो गया होगा। राइट, तो ये मैंने आपको अच्छे से रिवाइज करवा दिया फिर भी, ठीक है। मेन मकसद हमारा यही है, रिवाइज करते करते चीजों को सीखना है। नए क्वेश्चन आ जाए तुरंत नोट कर लो नोट्स के अंदर। अब भाई मेरे में कितना जूम करवाएगा मेरे से, ठीक है, चलो ठीक है, चलो बड़े मैग्नीन, मैग्नीन का होता है आपका शंट, मैग्नीन जो होता है उसका शंट बनाते हैं, शंट, शंट किसका बनाते हैं? मैग्नीन का। चलो आगे बढ़े बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं, ठीक है। चलो ये बच्चों ये क्वेश्चन भी RRB -JE के अंदर आया था, इसको स्टार बना लो क्योंकि मैं आपको दो तीन बातें बताने वाला हूं इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। और हो सकता है आपका मोस्ट ऑफ द टाइम ये डाउट रहे। ये कह रहा है the rectifier type instrument is not free from, किससे फ्री नहीं रहेंगे? तो सुनो, पहली बात तो टेम्परेचर एरर से भी फ्री नहीं रहेंगे। भाई आपने पढ़ा हो तो जो रेक्टिफायर टाइप इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनके अंदर अगर आप टेम्परेचर, उनके अंदर अगर आप टेम्परेचर चेंज करें तो रेजिस्टेंस, टेम्परेचर थोड़ा सा भी चेंज हो जाएगा तो रेजिस्टेंस तुरंत चेंज हो जाएगा। समझ गए मेरी बात को? तो तुरंत चेंज हो जाएगा। तो इनसे तो फ्री फ्रॉम हो ही नहीं सकते कभी भी। वेव शेप एरर, ये भी सही बात है भाई, वेव शेप एरर से भी फ्री नहीं हो सकते। रीजन, क्योंकि अगर कोई इंस्ट्रूमेंट है तो वहां पर एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर इनपुट के लिए वो डिजाइन होगा वेव फॉर्म के लिए। अगर आप अदर इनपुट दे दोगे तो एरर आ जाएगी, तो इससे भी वो कभी भी फ्री नहीं हो सकता। फ्रीक्वेंसी एरर भाई ये तो होती नहीं है, होती ही नहीं है इसके अंदर, इससे तो फ्री होता है, ये तो होती ही नहीं है इसमें, यानी ये फ्री होता है इसमें तो। समझ रहे हो मेरी बात को? तो यहाँ जो आंसर आएगा आपका बच्चों दोनों इज द करेक्ट आंसर, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी, ये अकॉर्डिंग टू मी है, ठीक है। अब RRB ने जो इसका आंसर दिया था बच्चों, RRB ने जो आंसर दिया था, वो दिया था सी। सी का मतलब है फ्रीक्वेंसी एरर। तो अगर मैं RRB की बात करूं बच्चों तो सी आंसर दिया, लेकिन इस क्वेश्चन में फिर मिस्टेक है। अगर उन्होंने सी आंसर माना है तो फिर आपको देखो, अगर ये क्वेश्चन है तब तो आंसर ये आएगा, लेकिन अगर क्वेश्चन ये बना दिया जाए कि, तो इसमें थोड़ा सा मतलब डाउट वाला क्वेश्चन है, the rectifier instrument is free from, अगर ये आ जाए तो फिर आपका सी आंसर बन जाएगा। अगर फ्री फ्रॉम बोला हो तो C is the correct answer, और नॉट फ्री बोला है तो ए। और बात समझ गए क्या? बोलो बच्चों, ठीक है। चलिए बढ़े आगे बच्चों। तो आंसर RRB ने तो सी दिया था, लेकिन इसमें क्वेश्चन में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है। बात समझ चुके हो क्या? ठीक है, अरे बोलो। क्लास भाई, क्लास में क्यों चेंज करूंगा? ठीक है, चलो बोलो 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 बोलो। ठीक है, रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट तो दोनों मेजर करता है सी डीसी, तो फ्रीक्वेंसी एरर होगा ही। श्रुति, एक्चुअली रेक्टिफायर में क्या होता है, आउटपुट साइड में आपका क्या होता है, पीएमएमसी होता है ना इधर, तो तो आउटपुट तो डीसी आ रहा है ना आपका, तो ये तो इसमें तो कोई फ्रीक्वेंसी एरर होती नहीं है। समझ रहे हो मेरी बात को? इसमें तो कोई फ्रीक्वेंसी एरर होगी नहीं। अरे बात समझ में? तो इसीलिए मैंने बोला है कि फ्री फ्रॉम होता है फ्रीक्वेंसी से, बट नॉट फ्री बोला है तो दोनों आएगा। लेकिन RRB ने आंसर क्या दिया था, सी। ठीक है, बाकी मे बी की ऑब्जेक्शन के बाद चेंज कर दिया हो, लेकिन जो रेस्पॉन्स की बच्चों को दी थी उन्होंने, तब आंसर यही था। ठीक है, चलो बढ़े आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका 37, the scale of a rectifier instrument. बच्चों रेक्टिफायर टाइप इंस्ट्रूमेंट की स्केल कैसी होती है, याद है क्या? लीनियर होती है। कैसी होती है? लीनियर। तो A is the correct answer. कैसी होती है बच्चों? लीनियर स्केल होती है। कौन सी स्केल होती है? लीनियर स्केल होती है। अरे बोलो, राइट। तो इसमें तो कोई दिक्कत आपको आनी नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, 38, for measuring, for measuring current at high frequency. बच्चों हाई फ्रीक्वेंसी बोल दी मतलब ये मेगाहर्ट्ज की बात कर रहा है, सीधा सा नियम याद रखना। और मेगाहर्ट्ज पर दो ही काम आते हैं, या तो हॉट वायर काम आएगा या आपका थर्मोकपल काम आएगा, थर्मोकपल काम आएगा, ठीक है। RRB -JE 2015 के अंदर क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो मूविंग आयरन कहां तक बच्चों, 0 हर्ट्ज से 125 हर्ट्ज पावर फ्रीक्वेंसी रेंज होती है। इलेक्ट्रोस्टैटिक ये कुछ किलो हर्ट्ज तक काम आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद थर्मोकपल ये मैंने बता ही दिया, और पीएमएमसी तो बच्चों 0 हर्ट्ज तक ही काम आता है। अरे बोलो, राइट, तो C is the correct answer. बोलो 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 बोलो, C is the correct answer. बढ़े आगे, चलो, तो C is the correct answer. 38 के बाद 39, 39, 39 पर आ जाते हैं बच्चों। 39 क्वेश्चन क्या है आपका? The resistance in the circuit of the moving coil of a dynamometer wattmeter should be. क्या बोला है? The resistance in the circuit of a moving coil. बच्चों मूविंग कॉइल कौन सी होती है? It is the pressure coil होती है, और इसका रेजिस्टेंस हमेशा क्या होना चाहिए बच्चों? हाई रेजिस्टिव होनी चाहिए ताकि एरर कम आए। याद है यहाँ पर एरर प्रेजेंट होती है due to inductance of the pressure coil. Pressure coil के इंडक्टेंस की वजह से एरर होती है। बात समझ गए क्या? राइट, तो क्या होना चाहिए रेजिस्टेंस? ऑलमोस्ट जीरो, ये तो गलत ही है, लो भी गलत है। क्या होना चाहिए बच्चों? सी होना चाहिए। C is the correct answer. Pressure coil should be high resistive moving coil. Fix coil का रेजिस्टेंस कम होना चाहिए। अगर फिक्स्ड कॉइल होती ना तो ऑलमोस्ट जीरो होना चाहिए। फिक्स्ड कॉइल अगर होता ना बच्चों, अगर आपसे क्वेश्चन में फिक्स्ड कॉइल बोलता तो almost zero is the correct answer होता है, मतलब near to zero. Almost zero का मतलब होता है जीरो तो नहीं है लेकिन जीरो के आसपास है। बोलो, ठीक है, पॉइंट इज क्लियर, डन, बोलो डन। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। और डायनेमोमीटर टाइप का भी वॉट मीटर होता है, मैं आपको दो तीन पॉइंट और बता दूं फिर काम आ जाएगा। डायनेमो मीटर टाइप का होता है, दूसरा आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप का भी होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्ट मीटर भी होता है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप का भी वॉट मीटर होता है, ठीक है। उसके बाद आपका एक इंडक्शन टाइप होता है। तो तीन तरह के वॉट मीटर्स होते हैं, ये भी ध्यान रखना। हम लोग इसमें पढ़ते हैं कि है डायनेमोमीटर टाइप, इंडक्शन टाइप और इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप हम नहीं पढ़ते हैं। तो मेरे हिसाब से ये भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो 40 नंबर पर आ जाते हैं बच्चों। 40 number question, a dynamometer watt meter can be used for, ठीक है, डायनेमोमीटर वॉट मीटर का यूज कर सकते हैं बच्चों। एसी डीसी दोनों पे काम आता है वो तो, बोथ AC plus DC. पहला पॉइंट तो ये है, ठीक है। चलो अब आगे कहते हैं क्या कह रहा है, both DC and AC if the scale are calibrated, सही है। डीसी ओनली ये तो गलत है, एसी ओनली ये भी गलत है, both AC and DC without any calibration of the error. भैया जब तुम कैलिब्रेशन ही नहीं करोगे तो फिर मेजरमेंट कैसे करोगे? बिना कैलिब्रेशन के मेजरमेंट कैसे करोगे? वो पॉइंटर डिफ्लेक्ट तो कर जाएगा लेकिन उसका कोई सेंस नहीं होगा ना। तो विदाउट कैलिब्रेशन आप मेजरमेंट कैसे करोगे? तो कैलिब्रेशन भी होना चाहिए मेरे भाई, समझ रहे हो क्या होना चाहिए? कैलिब्रेशन भी होना चाहिए, तभी तो मेजरमेंट करोगे। और बोलो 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 बोलो, वोल्टेज टू फ्रीक्वेंसी क्या होता है सर? डिजिटल मेजरमेंट में वोल्टेज टू फ्रीक्वेंसी, बच्चों ये तो आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा जो भी आंसर आएगा। डायनेमोमीटर तो ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट होता है, तो कैलिब्रेशन क्यों? भाई शुरुति एक बात बताओ, बिना कैलिब्रेशन तुम आए हो, तुम्हारा नाम ही नहीं रखते दुनिया में घर वाले, जब तुम्हारा नाम ही नहीं रखते तो तुम्हें क्या बिना कैलिब्रेशन का मतलब है तुम्हारा नाम ही नहीं रखा, अब तुम्हें कैसे बुलाएगा कोई भी बताओ? कैलिब्रेशन करने का मतलब है कि नंबरिंग तो दोगे ना कि दो वाट कहाँ आएगा, एक वाट कहाँ आएगा, अरे बात समझ में? तो आप जब धरती पर आए थे ना तो आपका भी कैलिब्रेशन किया था घर वालों ने नाम रख के, आई नहीं बात समझ में? ताकि आपका अब नाम जैसे लिया तो आप समझ गए अच्छा अच्छा मेरा नाम ले रहे क्या सर, ठीक है। तो विदाउट एनी कैलिब्रेशन कैसे काम चलेगा भाई? क्लास में आप बैठे होते हैं और आपका कैलिब्रेशन ही नहीं है, आपका नाम ही नहीं है, तो आपको बुलाने वाला कैसे बुलाता? ओ क्या खड़े हो जाओ, अब आप कहते हैं किसको बुला रहे हैं, कैलिब्रेशन तो किया ही नहीं है। <laughs> जी शिव जी, जी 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 बिल्कुल सही। तो मैंने क्या बोला भाई, ट्रांसफर टाइप का होता है, ट्रांसफर टाइप तो कैलिब्रेशन के लिए लेकिन होता है कैलिब्रेशन के लिए, लेकिन ट्रांसफर टाइप में भी तो कैलिब्रेशन करोगे, मेजरमेंट करना है तो बोलो। हाँ, और ट्रांसफर टाइप का मतलब तो ये हुआ कि जिनका कैलिब्रेशन डीसी के लिए किया जाता है वही स्केल ट्रांसफर करती जाती है टू द एसी मेजरमेंट। आ रही बात समझ में? ठीक है चलो, और इनका यूज अदर इंस्ट्रूमेंट को कैलिब्रेट करने के लिए भी किया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं बच्चों 41 पर, ठीक है। In a low power factor watt meter the compensating coil is connected. बच्चों कंपनसेटिंग कॉइल की बात कर रहा है, कंपनसेटिंग कॉइल का यूज क्यों करते हैं? To reduce the error, Due to power loss in, due to power loss in pressure coil, pressure coil में पावर लॉस की वजह से होने वाली एरर को कम करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए, ठीक है। और इसको कहाँ लगाते हैं बच्चों, कंपनसेटिंग कॉइल को? Connected in series with current, series with pressure coil, pressure coil. लेकिन करंट कॉइल जो होती है उसके साथ ऊपर लपेटा जाता है और इस तरीके से लपेटते हैं कि करंट कॉइल का फ्लक्स और कंपनसेटिंग कॉइल का फ्लक्स एक दूसरे को क्या करें, कैंसिल आउट करें। दोनों एक दूसरे को क्या करें, कैंसिल आउट करें। Series with pressure coil with same number of turns, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, राइट। चलो हाँ बिल्कुल सही है विजय सिंह, ठीक है। तो क्या आएगा बच्चों answer? In series with the current coil गलत है, in parallel with the current coil गलत है, in series with the pressure coil. दाब कुंडली के साथ श्रृंखला में होती है। कौन सी कुंडली बच्चों? दाब कुंडली। कि कौन सी कुंडली के साथ? दाब कुंडली के साथ सीरीज में होती है। सर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का मैराथन कब होगा? अब इंतजार करो किसी एग्जाम का भी, जब कोई एग्जाम आएगा तो उससे पहले आपका जो रिमेनिंग पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का मैराथन है वो करवा दिया जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है। ठीक है, चलिए बढ़े आगे बच्चों, ठीक है। हाँ थोड़ा सा डिफरेंस जो है वो आपको पता लग गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों 42 नंबर। बच्चों ये क्वेश्चन मेरा सब्जेक्ट का नहीं है, ये नेटवर्क का है। Ideal voltage source should have, देखो ये आइडियल वोल्टेज सोर्स इस तरीके का होता है, प्रैक्टिकल वाला, ये आपका प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स है, ठीक है। तो आइडियल जो होता है उसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए बच्चों? जीरो होना चाहिए। तो लार्ज वैल्यू ऑफ ईएमएफ गलत बात है, स्मॉल वैल्यू ऑफ ईएमएफ ये भी गलत बात है, जीरो उसका क्या होना चाहिए? सोर्स का रेजिस्टेंस होना चाहिए, जीरो सोर्स का रेजिस्टेंस होना चाहिए। सोर्स का रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए बच्चों? जीरो होना चाहिए। बोलो, तो इसमें तो आंसर सी ही आ जाएगा, ठीक है। चलो तो 42 तक रहने देते हैं, बाकी मैं कल करा देता हूं आपको, ठीक है। चलिए, है ना, बाकी के कल करते हैं 42 के बाद। अब थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दी है मैंने, तो आराम से बस समझाते समझाते चलेंगे, ठीक है। अमित कह रहा है ideal voltage source 1 point micro ampere, भाई आइडियल नहीं होता, वो स्टैंडर्ड होता है, स्टैंडर्ड वोल्टेज सोर्स होता है 1.0186, 1.0186 वोल्ट होता है, जैसे डेनियल सेल आप बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसका जो आ, माइक्रो एम्पियर की करंट लोगे तब तक ही ये कांस्टेंट वोल्टेज दे पाता है, अदरवाइज फिर कांस्टेंट वोल्टेज नहीं दे पाएगा, ठीक है। बच्चा आठ बजे तक होती है क्लास, आठ बज चुका है, तो कल मिलते हैं सेम टाइम पर सेवन पी एम पर। और बच्चों कल से क्लासेस प्राइवेट होने लग जाएगी, सो बी लाइव, बी लाइव, ठीक है। चलो क्लासेस होगी, पूनम आपकी क्लासेस होगी, इसकी थ्योरी, थ्योरी की भी क्लासेस चलेगी, चिंता मत करिए। शिव जी अभी यहाँ तो हिंट देना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। चलिए okay okay okay, all the best, good night.